नमस्कार दोस्तों रन्टमोर क्लासेज में आप सबका स्वागत है दोस्तों पहले अपन कुछ वर्ड्स जो की अपनी जेनलिपी की जो बुक है उसके इंदर 26 और 27 तमर के चेप्टर में दे गया है तो पहले उन कटिन वर्ड्स को लिखेंगे उसके बाद में अपन डिक्टे तक्त वागदेवी उच्चारण तुच्छ अच्चुवित मंजन राज्ये नाद इकटा सत्कर्म उत्तम उद्देशे उद्धम उद्धार दवनी नाए प्यार उल्लास कस्मीर उस्ण स्वामी दिग्विजेई मिथ्या रेल लड़कों मुहावरा दुखियों सत्त्रों क्रोदी अभीमान निर्दन। गुठली फिजुल बोलना जूट अब दोस्तों अपन देखते हैं कि कटिन वर्स तो हो गए अपने अब इसके बाद में पन लिखेंगे टेक्शन डिक्टेक्शन स्टार्ट होगी फाइव सेकिन वाद रेडी स्टार्ट उजेन का राजा दिग विजेई था कस्मीर उत्तम और परवर्तिय इस्तान है विराम सत्य वक्ता मिध्या द्यान भी नहीं करता विराम विद्या विबिन कारणों से विख्यात है विराम जूट बोलना बुरा है विराम माता पिता की आज्या मानो विराम क्रोधी हमेशा दुखी रहता है विराम अपने सत्रुओं से भी प्रेम करो विराम पढ़ने में मन लगाओ विराम आलसी हमेशा निर्दन होते हैं विराम हमेशा दूसरों का उपकार करो विराम दुख्यों की हर समय साहेता करो विराम अभीमान मत करो विराम फिजुल खर्च मत करो विराम किसी को भी मत सताओ खराब आदतों को छोडो विराम किसी से लडाई मत करो विराम गरीब लड़कों की साहेता करो विराम कल का पाठ आज ही याद कर लो नाव के डूबने से अनेक लोग नदी में बह गए विराम में इतवार को रेल से आऊंगा और उसी राथ को मतुरा जाना है विराम अच्छे बच्चे माता पिता के नाम को रोसन करते हैं हैं विराम आम के आम गुठली के दाम मुहावरा है विराम इसके माने ये है की आम भी खाना और उसके बीज से भी लाब उठाना विराम स्पेड तेज रेडी स्टार्ट उजेन का राजा दिग विजयी था सत्य वक्ता मिथ्या द्यान बी नहीं करता विराम विद्या विबिन कारणों से विख्यात है विराम उजेन का राजा दिग विजयी था कस्मीर उत्तम और परवत्य इस्तान है सत्य वक्ता मिथ्या द्यान बी नहीं करता विराम विद्या विबिन कारणों से विख्यात है जूट बोलना बुरा है है मातापिता की आग्या मानों विराम क्रोधी हमेशा दुखी रहता है विराम जूट बोलना बुरा है विराम मातापिता की आग्या मानो अभिमान मत करो फिजूल खर्च मत करो आलसी हमेशा निर्दन होते हैं गरीब लड़कों की साहिता करो किसी से लड़ाई मत करो अच्छे बच्चे मातापिता के नाम को रोसन करते हैं आम के आम गुटली के दाम मुहावरा है स्टॉप दोस्तों यह डिक्टेक्शन 32 वर्ड प्रेमेंट के हिसाब से थी और दोस्तों इसका हिंदी ट्रांसलेशन भी करके देखे और हिंदी ट्रांसलेशन को जो मैंने इमेज प्रोवाइड करा है यह साथ में उसके मादिम से आप जेख कर सकते हैं धन्यवाद